आज का टॉपिक है लक्ष्मीकर्ण। देखिए, पिछले वाले क्लास में भी हमने बात कर लिया था त्रिपुरी के कलचुरी राजवंश की भूमिका के बारे में, गांगेयदेव वाले टॉपिक में। इसमें भी सेम टू सेम वही वंश परिचय जाएगा कि कि लक्ष्मीकर्ण त्रिपुरी त्रिपुरी के कलचुरी राजवंश से संबंधित था। यह कलचुरी राजवंश की हमें तीन शाखाएँ पूर्व मध्यकाल में दिखाई देती हैं। एक महिष्मती का कलचुरी राजवंश जो कि नर्मदा के नदी क्षेत्र पर शासन करता था, जिसकी स्थापना 606 ईस्वी में कृष्णराज ने किया था। दूसरा सरयू पार के कलचुरी थे, जिनकी स्थापना लक्ष्मण राज या गुणाम्बोधि देव के द्वारा किया जाता है, जो प्रतिहारों के अधीन थे। तीसरे थे त्रिपुरी के कलचुरी राजवंश, जिसकी स्थापना 675 ईस्वी में बाम राजदेव ने किया था। ये चंदेल राज्यवंश के दक्षिण में इनका राजवंश स्थित था, जिसके अंतर्गत दक्षिणी कौशल, पूर्वी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का इलाका सम्मिलित था। यह राजवंश करीब पूर्व मध्यकाल में शासन करता हुआ दिखाई देता है। इस वंश का जहां संस्थापक बाम राजदेव है, तो उसका वास्तविक संस्थापक कोकल यानी 840 ईस्वी को स्वीकार किया जाता है, जिसकी पत्नी एक चंदेल राजकुमारी थी, जिसका नाम था नट्टा देवी। इस प्रकार से देखिए 675 ईस्वी से लेकर के 1212 ईस्वी के बीच में पाँच सौ सैंतीस ईस्वी तक त्रिपुरी के कलचुरी वंश को हम शासन करते हुए देखते हैं। इस वंश का अंतिम शासक त्रैलोक्यमल था, जिसकी अंतिम ज्ञाति थी 1212 है। इस वंश के प्रमुख शासकों में कोकल प्रथम, शंकरगण द्वितीय, युवराज प्रथम, गांगेयदेव विक्रमादित्य, लक्ष्मीकर्ण और जयसिंह का उल्लेख किया जा सकता है। ये लोग अपने आप को है है वंशी, सहस्त्रार्जुन, कीर्तिवीर का वंशज मानते हैं। ऐसी दशा में इनकी तुलना चेदी वंश, सोमवंश या चंद्रवंश से की जाती है। यह अपने आप को चंद्रवंशी क्षत्रिय कहते हैं। इनकी भाषा अपभ्रंश हिंदी और संस्कृत थी, जबकि लिपि नागरी से प्रभावित देवनागरी लिपि थी। इन्होंने परम माहेश्वर की उपाधि धारण की थी। इससे उनके शैव धर्म और जैन धर्म को संरक्षण, शैव धर्म का पालन, शैव धर्म को संरक्षण प्रदान करने की सूचना मिलती है। और चेदी संवत के प्रचलन म कर्णमेरु मंदिर के निर्माण, परमारों को पराजित करने, बंगाल पर अधिकार करने की दृष्टि से चेदियों को याद किया जाता है या चेदियों का इतिहास में अतुलनीय योगदान है। अब अगर हम बात करें और यदि हम बात करें लक्ष्मीकर्ण के सोर्सेज के बारे में कहाँ से सूचना मिलती है, तो राजशेखर के काव्य मीमांसा, विद्यशाल भंजिका, बिल्हड़कृत विक्रमांक देवचरितम, मेरुतुंग की प्रबंध चिंतामणि, रासमाला, हेमचंद्र का द्वयाश्रय काव्य, प्रबोध चंद्रोदय। विदेशी विवरण में तारीख वह तंगयूर कंग्यूर, अभिलेखों में पैकोर लेख, भेड़ाघाट लेख, कर्ण का रीवा लेख, कर्ण का वाराणसी लेख, कर्ण का गोहरा मतलब गोहरावा प्रयाग से प्राप्त ताम्रपत्र लेख, यशकर्ण के खैरा जबलपुर लेख और प्यानवा लेख से कलचुरियों के विषय में जानकारी मिलती है। इसके अलावा लक्ष्मी कर्ण के द्वारा बनाए गए अमरकंटक में स्थित शिव मंदिर, वाराणसी के कर्ण मेरू शिव मंदिर, प्रयाग में कर्ण तीर्थ घाट और कर्णावती नामक नगर की स्थापना के लिए या नगर से हमें लक्ष्मीकर्ण के सांस्कृतिक और धार्मिक जीवन पर प्रकाश पड़ता है। इसने भी लक्ष्मी प्रकार की स्वर्ण मुद्रा प्रचलित की थी। गांगेयदेव के बाद अगले उत्तराधिकारी के रूप में लक्ष्मीकर्ण शासन को प्राप्त होता है। यह क्रम से दसवां शासक था। इसके पिता के रूप में गांगेयदेव का उल्लेख मिलता है। इसकी संतान के रूप में यशकर्ण और पत्नी के रूप में आवल्य देवी, जो कि हूण राजकुमारी थी, उसका उल्लेख मिलता है। उपाधि देखें तो लक्ष्मीकर्ण ने परम भट्टारक, महाराजाधिराज, परमेश्वर, चक्रवर्तीन, त्रिकलिंगाधिपति, अश्वपति, नरपति, गजपति, राजत्रयाधिपति की उपाधि धारण की थी। यही गोविंद चंद्र की भी है गढ़ वालों में, ठीक है। इसकी राजधानी त्रिपुरी थी। इसने करीब एक हज़ार इकतालीस से लेकर एक हज़ार तिहत्तर के बीच में लगभग बत्तीस वर्षों तक शासन किया। इसने शैव धर्म को संरक्षण प्रदान किया, ठीक है ना, इसलिए इसका धर्म क्या है, शैव है। इसके समकालीन शासकों में राजा भोज, सोलंकी शासक भीमदेव, चालुक्य सोमेश्वर प्रथम, द्वितीय सॉरी चालुक्य सोमेश्वर प्रथम, राजाधिराज चोल, पाल शासक विग्रहपाल का उल्लेख किया जा सकता है। इसका योगदान अगर देखा जाए तो अमरकंटक में शिव मंदिर, वाराणसी में कर्णमेरु शिव मंदिर, प्रयाग में कर्णतीर्थ घाट, कर्णावती नगर की स्थापना के लिए क्या है, प्रसिद्ध है। अब बात करेंगे हम इसके राजनीतिक उपलब्धियों की, the political achievement of the Lakshmi Karna, जिसमें विक्ट्री ओवर द बंग, ठीक है ना, तो बंग की विजय की बात करते हैं। देखिए, कलचुरी सत्ता के चरमोत्कर्ष का काल जो है कर्ण का स्वीकार किया जाता है और अपनी सैन्य विजयों के द्वारा वह इतना अधिक सफल हुआ कि वह उस समय के भारत के सबसे अधिक शक्तिशाली सम्राटों में से एक बन गया। कर्ण के विजयों का उल्लेख हमें रीवा अभिलेख से विशेष रूप से प्राप्त होता है।
कर्ण के रीवा अभिलेख में कहा है कि कर्ण के वीरता के आगे बंग और कलिंग के राजा कांपने लगे थे। ये नरसिंह के भेड़ाघाट अभिलेख में भी कह रहा है, ठीक है। और रीवा अभिलेख में कह रहा है कि पूर्व दिशा का राजा रूपी जहाज कर्ण की सेना रूपी समुद्र में डूब गया। तो एक तरह से साहित्य की तरह लिखा गया है। तो इससे विद्वानों ने यह निष्कर्ष निकाला कि पूर्व दिशा का पराजित राजा बंगपति था। बंग दक्षिणी और पूर्वी बंगाल का द्योतक है, जिसको आप बांग्लादेश कहते हैं, जहाँ का राजा था गोविंद चंद्र, ठीक है ना, या फिर उसका कोई उत्तराधिकारी वहाँ शासन करता था, ठीक है ना। तो ऐसा लगता है कि जब राजेंद्र चोल ने मही महिपाल को पराजित किया था, ठीक है ना, तो उसके बाद वहाँ की स्थिति हो चुकी थी, मतलब बंगाल की स्थिति कमज़ोर हो चुकी थी। इसका लाभ बाद में राजेंद्र चोल के लौटने के बाद कर्ण ने उठाया और इस प्रकार से देखा जाए तो कर्ण के आक्रमणों की वजह से, ठीक है ना, बंगाल के क्षेत्र की उसने न केवल विजय की, बल्कि वहाँ दक्षिण पूर्वी बंगाल पे जात वर्मन नामक व्यक्ति को वहाँ का अपने अधीन राजा बनाया और अपनी पुत्री वीर सिंह का विवाह उसके साथ कर दिया। फिर अगला क्या है, उत्कल की विजय, उत्कल यानी कलिंग की विजय। तो नरसिंह के भेड़ाघाट अभिलेख से सूचना मिलती है कि कर्ण के डर से कलिंग देश का राजा डर गया, भयभीत हो गया था। उस समय कलिंग यानी उत्कल पर सोमवंशी चंडीहार ययाति या महाभवगुप्त चतुर्थ का शासन था। महागुप्त भवगुप्त के बारे में कहा गया कि उसने डाहल और गौड़ राजाओं पर विजय प्राप्त की। दोनों राजवंशों के इन विभिन्न भिन्न भिन्न साक्ष्यों से यह पता चलता है कि कर्ण का महाभवगुप्त चतुर्थ के साथ संघर्ष हुआ और कर्ण ने चंडीहार ययाति के समय उड़ीसा पर आक्रमण किया हो, उसमें सफल हुआ हो, लेकिन महाभवगुप्त चतुर्थ ने के समय में उसकी कोई सफलता हासिल नहीं हुई। तो इसका मतलब कुछ समय के लिए उसने क्या किया, कलिंग देश की विजय हासिल की थी। अगला है गौड़ देश के राजा विग्रहपाल तृतीय के साथ संघर्ष और मित्रता। पूर्व की ओर उसने गौड़ और मगध के पाल राजाओं के क्षेत्रों पर कर्ण ने कई बार अभियान किया। वास्तव में प्रथम महिपाल के बाद पाल सत्ता दोबारा बिखरने लगी। उसके क्षेत्र दक्षिण और पश्चिम की अनेक सत्ताओं के आक्रमण के शिकार होने लगे। पालों पर कलचुरी आक्रमण का सिलसिला कदाचित गांगेयदेव के अंतिम दिनों में प्रारंभ हो गया था। तो लक्ष्मीकर्ण ने उन पर सबसे पहला सैन्य अभियान नयपाल के समय में किया, जिसकी चर्चा कलचुरी अभिलेखों में और तिब्बती साक्ष्यों से मिलती है। लेकिन दोनों पक्षों के बीच लड़े जाने वाले युद्धों के बीच विषय में यह कहा जाता है कि कोई निर्णायक परिणाम नहीं निकला। तिब्बती सच कहते हैं कि बौद्ध भिक्षु दीपंकर दीपंकर यानी अतीश की मध्यस्थता से कर्ण की नेपाल से संधि हो गई, लेकिन बाद में कर्ण की महत्वाकांक्षाएँ शांत नहीं हुई। नेपाल की जब मृत्यु हो गई तो उसका उत्तराधिकारी विग्रहपाल तृतीय के खिलाफ उसने क्या किया, धावा बोल दिया। तो नंदीकृत संध्याकर नंदी ने एक रचना लिखा है रामचरित्र, जिसमें लिखा है कि विग्रहपाल तृतीय ने कर्ण पर विजय प्राप्त करने का श्रेय दिया गया है। तो ऐसा लगता है कि इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ। तो बीरभूम जिले का एक पैकोर क्षेत्र है, वहां से एक लेख मिलता है, पैकोर लेख, जिसमें यह पता चलता है कि कर्ण ने वहां के एक देवी को कुछ दान समर्पित किया था, जिससे उस प्रदेश पर उसके विजय की पुष्टि होती है। और विग्रहपाल के पराजय का उल्लेख हेमचंद्र ने अपने ग्रंथ द्वयाश्रय काव्य में भी किया है। तो पैकोर लेख और द्वयाश्रय काव्य दोनों यह पुष्टि करते हैं कि विजय किसकी हुई थी, लक्ष्मी कर्ण की हुई थी। और विजयी होते हुए भी कर्ण ने विग्रहपाल से अपनी पुत्री यौवन श्री का विवाह करके उसे अपना मित्र बना लिया। तो इस प्रकार से जो गजपति, अश्वपति, नरपति की जो उपाधि इसने धारण किया था, वह संभवतः इन्हीं उपलब्धियों की वजह से उसने धारण किया था। चंदेलों पर विजय, देखिए कुछ समय के बाद यश लक्ष्मीकर्ण ने चंदेल राज्य पर आक्रमण किया। ठीक है, यदि हम बात करें आगे की घटना की, तो जब इसने दक्षिण का अभियान किया था तो मार्ग में पड़ने वाले कुंतल यानी चालुक्य राजा से भी कर्ण का संघर्ष हुआ, लेकिन उसके परिणाम के विषय में दोनों पक्षों के साक्ष्य बड़े परस्पर भिन्न हैं। तो अभी चंदेलों पर विजय मत पढ़िए, चालुक्यों से युद्ध पढ़ लीजिए, एक हेडिंग छूट रहा था। ठीक है, तो कर्ण ने कुंतल राज की लक्ष्मी का अपहरण कर लिया। दूसरी ओर बिल्हण कहता है कि विक्रमांक देवचरितम में कि आहव मल्ल ने यानी प्रथम सोमेश्वर ने कर्ण की शक्ति ऐसे चूर की लक्ष्मी पुनः कभी डाहर राज्य नहीं गई। तो ऐसा लगता है कि चालुक्यों के द्वारा कर्ण की बढ़ती हुई शक्ति को क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया।
अब अगला है चंदेलों पर विजय। कर्ण को संभवतः सर्वाधिक सफलता बुंदेलखंड के चंदेल राज्य के विरुद्ध मिली। विद्याधर की मौत के बाद यशकर्ण, विजयपाल, देववर्मा जैसे कमजोर शासक हुए जो अपनी महान विरासत की रक्षा नहीं कर पाए। देववर्मा तो बहुत ही कमजोर था, इसका लाभ उठा करके लक्ष्मीकर्ण ने उसके उस पर आक्रमण किया और संभवतः उसे मार डाला और बुंदेलखंड का बहुत बड़ा भाग अपने अधिकार में कर लिया। बिल्हड़ तो उसे कालंजर पति के लिए काल के समान बताता है, यानी कालंजर पति कौन? कालंजर किसका है? चंदेलों का है। इसके अलावा परमारों के धारा नगरी पर विजय। देखिए, कर्ण के समकालीन शासकों में परमार राजा भोज और अन्हिलवाड़ के चौलुक्य राजा भीम बहुत शक्तिशाली थे। अतः अपने शासन के प्रारंभिक दिनों में उनसे न उलझते हुए उसने अपने आप को पूर्व और दक्षिण दिशाओं की ओर विजय अभियानों तक सीमित रखा, लेकिन उन दिशाओं में सफल होकर के वह उन दोनों को चुनौती भी देने लगा। तो रीवा अभिलेख से पता चलता है कि पूर्व भी गुर्जर देश पर उसने कोई विजयी धावा किया था। कहते हैं कि जब ज, सोमेश्वर ने धारा नगरी को लूटा और वह जब वापस लौट गया तो इस अवसर का लाभ उठाते हुए इसने चौलुक्य शासक भीम के साथ मिल का मिल करके परमार राजा भोज के राज पर चढ़ाई कर दी और इसमें राजा भोज लड़ते हुए बीमार पड़ गया और अंत में किले में ही मर गया। तो ऐसे में उसने उसकी राजधानी धारा नगरी को खूब लूटा और उस पर अधिकार कर लिया और वहीं से एक स्वर्ण मेरू को उठा करके वह अपने राज्य ले आया। अगला क्या, सोलंकी शासक भीम के हाथों पर आ जाए। इसके बाद देखते हैं कि कुछ समय के बाद सोलंकी शासक भीम ने स्वर्ण मेरू को प्राप्त करने के लिए उसे आदेश दिया कि उसे लौटाया जाए, लेकिन इसने लौटाने से इनकार कर दिया। तो ऐसी दशा में अपने जीवन के अंतिम वर्षों में सोलंकी शासक भीम के हाथों से पराजित होना पड़ा। तो इस प्रकार से देखें, मालवा के क्षेत्र में मिलने वाले लूट को लेकर के इन दोनों में मतभेद हो गया और आपसी संघर्ष में लक्ष्मीकर्ण को पराजित होना पड़ा। तो इस प्रकार से हम देखें तो इसका साम्राज्य विस्तार बंगपति यानी बांग्लादेश से लेकर के इसका साम्राज्य विस्तार गुर्जर देश तक फैला हुआ था, मालवा के क्षेत्रों तक फैला हुआ था और इसकी सीमा उत्तर में बुंदेलखंड के क्षेत्रों से लेकर के दक्षिण में कुंतल के क्षेत्रों के आसपास के कुछ प्रदेशों तक फैली हुई थी।
ठीक है, धार्मिक नीति की बात करें तो कर्ण भी अपने पिता के समान एक शैव मतानुयायी था। बनारस में उसने कर्णमेरु नामक एक शैव मंदिर बनवाया था। उसने त्रिपुरी के निकट कर्णावती नामक यानी कर्णबेल नामक एक नगर की स्थापना करवाई थी। उसका विवाह एक हुड़वंशी कन्या आवल देवी के साथ हुआ था और सारनाथ के बौद्ध भिक्षुओं को उसने सुविधाएँ प्रदान की थी। वो प्रयाग तथा काशी में वह उसने दान किया था, जिससे यह पता चलता है कि यह एक धर्म सहिष्णु शासक था। तो यदि हम मूल्यांकन करें तो पूर्व में विग्रहपाल तृतीय के पुत्र नयपाल, पश्चिम में परमार नरेश उदयादित्य और उससे पश्चिम में अनिलवाड़ के चालुक्य भीम प्रथम और दक्षिण में काल कल्याणी के चालुक्य शासक सोमेश्वर प्रथम ने भी कर्ण को कई युद्धों में पराजित करके उसकी प्रतिष्ठा को मिट्टी में मिला दिया था। तो जो शासक शुरुआत में चक्रवर्ती की उपाधि धारण करता था, राजत्रियाधिपति की उपाधि धारण करता था, वह बाद में उदयादित्य के द्वारा, भीम प्रथम के द्वारा, कल्याणी के चालुक्य सोमेश्वर के द्वारा पराजित हुआ। तो इस प्रकार से देखें तो लक्ष्मीकर्ण निसंदेह कलचुरी राजवंश का एक महान शासक था, लेकिन अपने जीवन के अंतिम समय में वह अपने साम्राज्य को अक्षुण्ण बनाने में या बचाए रखने में सफल नहीं हुआ।